हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? आई होप अच्छे होंगे। फ्रेंड बता दूं, कुवैत गवर्नमेंट की ओर से एक भारी ऐलान किया गया है, जो 21 तारीख से लेकर 25 तारीख तक जो है कुवैत में छुट्टी रहेगी, कामकाज बंद रहेगा। और कुवैत के रिलेटेड कुछ शॉर्ट न्यूज है, वीडियो को स्किप ना करें। चलिए वीडियो की ओर।
कुवैत के अंदर ईद को लेकर एक बड़ा ऐलान किया गया है नई कैबिनेट की तरफ से और कुवैत की और कुछ लेटेस्ट खबरें हैं तो न्यूज़ आखिर तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहली खबर है, ये जो फोटो दिखाई दे रहा है ये एक सड़क पर लगा हुआ कैमरे से खींचा हुआ है, जिसमें कि एक आदमी गाड़ी चोरी करने की कोशिश कर रहा था या फिर अंदर से कुछ सामान चुराने की कोशिश कर रहा था। तो अब उस आदमी की तलाश है कुवैत के अंदर, लगातार इधर उधर देखा जा रहा है कि ये आदमी गया कहाँ पे, किस साइड में गया और किस बिल्डिंग के अंदर घुसा, ये कैमरों से, कैमरों की मदद से देखा जा रहा है। इसके बाद अगली खबर है, कुवैत में जैसे ही नई कैबिनेट बनी उसके बाद में विचार करके एक फैसला लिया गया जिसमें कि 21 अप्रैल से लेकर 25 अप्रैल तक ईद अल फितर की छुट्टियां होगी, ये अनाउंस किया गया है कैबिनेट की तरफ से, जिसमें 26 अप्रैल को फिर वापस कामकाज शुरू होगा गवर्नमेंट एजेंसीज के अंदर, लेकिन 21 से 25 तक छुट्टियां होंगी, ये कैबिनेट का ऐलान किया गया है। इसके बाद अगली खबर है सवाल सलेम एरिया की, जहां पे 11 लोगों को पकड़ा गया, देसी शराब की फैक्ट्री चला रहे थे। फैक्ट्री बहुत ही बड़ी थी क्योंकि काफ़ी सारे बड़े बैरल मिले देसी शराब के, कुछ बोतलें पैक की हुई थी आगे बेचने के लिए। ये टोटल 11 लोग थे, इसमें भारी मात्रा में उनके पास शराब और कुछ सामान पकड़े गए, कुछ मशीनें पकड़ी गई। देसी शराब बनाते थे और काफ़ी टाइम से ऐसा कर रहे थे, उनके पास भारी मात्रा में शराब पकड़ी गई। सभी को आगे कानूनी कार्रवाई के लिए भेजा गया। कुवैत के अंदर जलीब और खैतान के अंदर निरीक्षण अभियान चलाया गया, दुकानों को, बकालों को लेकर और भी रेस्टोरेंट वगैरह दुकानों को लेकर, जिसमें 29 उल्लंघन दर्ज किए गए, कईयों को मुखालफे दिए गए, कुछ दुकानें बंद की गई, 13 दुकानों को वार्निंग जारी की गई पहली बार, दूसरी बार में बंद कर देंगे। कुवैत के अंदर बारिश फिर से शुरू होने वाली है तो संभल कर चलें सड़कों के ऊपर। कुवैत के अंदर एक वीक में मिनिस्ट्री की तरफ से ऐलान किया गया कि एक वीक में अट्ठाईस हज़ार उल्लंघन दर्ज किए गए, जिसमें 85 लोग एक वीक में ऐसे पकड़े गए जिनके पास सिविल आईडी कार्ड वगैरह कुछ नहीं था। 123 ऐसे लोग पकड़े गए जिनके पास सिविल आईडी कार्ड था लेकिन उनका इकामा खत्म हो चुका था, सिविल आईडी कार्ड भी एक्सपायर था। 107 ऐसे लोग पकड़े गए जिनके पास कोई भी आईडी प्रूफ वगैरह नहीं था। एक वीक के अंदर पकड़े गए 107 लोग, कोई भी आईडी प्रूफ, कुछ आइडेंटिटी वगैरह नहीं था उनके पास। सबसे ज़्यादा सड़कों के ऊपर ट्रैफिक डिपार्टमेंट को ट्रैफिक को लेकर कानून तोड़ते हैं, वह सबसे ज़्यादा उल्लंघन किया है, तो अट्ठाईस हज़ार उल्लंघन हुए हैं कुवैत के अंदर एक वीक में। बाद अगली खबर है सवाल सलेम एरिया में 11 लोगों को पकड़ा गया, देसी शराब की फैक्ट्री चला रहे थे। ये 11 लोग एशियाई कंट्री से थे, यानी कि कंट्री का नाम नहीं बताया, हो सकता है इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, ये इन कंट्रियों से हो सकते हैं। इनमें 11 लोगों को पकड़ा गया, बहुत सारे कच्ची शराब के बड़े पैकेट मिले, बहुत सारे, और छोटी बोतलों में भरा गया देसी शराब बेचने के लिए। इनके पास कई सारी मशीनें पकड़ी गई, कई सारे और भी सामान पकड़े गए। 11 लोगों को पकड़ा गया इस मामले में, देसी शराब की फैक्ट्री चलाने के मामले में।
कुवैत में जो सामान बैन कर रखा है वो सामान बेचने के मामले में चार लोगों को पकड़ा गया कुवैत के अंदर। कुवैत में और भी निरीक्षण अभियान किया गया तो बिना सिविल आईडी कार्ड, कुछ भी उनके पास वैलिड आईडी प्रूफ नहीं था और एक्सपायर भी नहीं था, तो सात लोगों को पकड़ा गया इस मामले में। पांच लोगों को काम करते हुए पकड़ा गया जो कि उनका इकामा उस काम का नहीं था। आठ लोग सामान बेचने वाले पकड़े गए, यानी कि सड़कों के ऊपर जो इधर उधर घूमते हैं या फिर सड़कों के ऊपर बैठ के सामान बेचते हैं बिना लाइसेंस के, ये एक स्ट्रीट वेंडर है, तो आठ लोगों को पकड़ा गया। चार लोगों को धंधा करने के मामले में पकड़ा गया। इस टाइप से लगातार चेकिंग तफ्तीश चल रही है, बहुत सारे लोगों को पकड़ा गया कुवैत में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि कुवैत की आने वाली खबरें मिस ना हो।
तो आशा करता हूँ वीडियो पूरा देखे होंगे। तो वीडियो कैसे लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।